So hey guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको कैप राउंड थ्री का पूरा शेड्यूल बताने वाला हूँ। कैप राउंड थ्री की डेट क्या है, आपका एडमिशन की डेट क्या है, कैप राउंड थ्री कब एंड होगा, कब आपको बेटरमेंट का ऑप्शन आएगा। तो आज की इस वीडियो में मैं सभी डिटेल आपको बारीकी से समझाने वाला हूँ। और साथ ही जो बच्चे बेटरमेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर वो बच्चे जिन्हें एक भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ कैप राउंड वन और कैप राउंड टू में, तो इन बच्चों के लिए वीडियो के एंड में एक बोनस टिप है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले चार नवंबर यानी कि आज provisional vacant seat for cap round three. तो इसका मतलब होता है कि भाई जिस कॉलेज में कितनी सीट वैकेंट्स है, कितनी सीट बची है, तो आप इस बात का अंदाज़ा इस प्रोविजनल वैकेंट सीट से आप लगा सकते हो। तो ये आज रिलीज़ हो जाएगा और सभी बच्चों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसे ज़रूर चेक करें, आपको इस बात का आइडिया आ जाएगा कि भाई कौन से कॉलेज में कितनी सीट वैकेंट्स है, तो आप इसे ज़रूर चेक कीजिएगा। और इसके बाद पाँच तारीख से आपका कैप राउंड थ्री स्टार्ट हो जाएगा। पाँच से लेकर तो आप सात तारीख तक आप इसे भर सकते हो। तो मैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि भैया आप पाँच को ही भर दीजिए। और साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि भैया आपको ऑप्शन फॉर्म कैसे भरना है, तो उसका भी मैंने वीडियो बनाया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद आप देख सकते हो नौ तारीख को आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट है, यानी कि provisional allotment of cap round three नौ तारीख को रिलीज़ हो जाएगा। और साथ ही दस से लेकर बारह तारीख के बीच में आपको अपनी सीट एक्सेप्ट करना है। अगर आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ है और आप सेटिस्फाई है कि भाई मुझे इसी कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो आप दस से लेकर बारह तारीख के बीच में यानी कि तीन बजे तक आप सीट फ्रीज कर सकते हो। और दस से लेकर बारह के बीच में ही आपको एडमिशन कराना है। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई कॉलेज मिला है और अगर आप चाहते हो कि भाई मुझे इसी कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो वहीं आपको सारे डॉक्यूमेंट जमा कराने हैं जो डॉक्यूमेंट्स आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त दिए थे, इंक्लूडिंग your caste validity. तो वही डॉक्यूमेंट जो आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त दिए थे, सेम ये डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर देना है। और इसके अलावा आपको पाँच बजे तक यहाँ पर वक्त टाइम दिया जाएगा फॉर एडमिशन। इसके बाद आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि जो तेरह तारीख से लेकर जो इक्कीस तारीख का इसमें जो वक्त दिया है, तो ये इंस्टीट्यूट का वर्क है। और तो मैं आपको यहाँ पर आसानी से समझाता हूँ, तो जो डॉक्यूमेंट्स आपने कॉलेज में आप जमा कराओगे तो इसी का डेटा यूनिवर्सिटी को प्रोवाइड करना होता है कॉलेज को। और साथ ही भाई जो बच्चे एडमिशन नहीं लेते हैं कैप राउंड थ्री के बाद में भी, तो यही सीट जो बच जाती है तो इसी पर स्पॉट राउंड और मैनेजमेंट क्यूटा होता है। और जिनको इस बारे में नहीं पता कि स्पॉट राउंड और मैनेजमेंट क्यूटा क्या होता है, तो उस पर भी मैंने वीडियो बनाया है और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको कैप राउंड थ्री में अगर कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो। तो इन दोनों वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मैनेजमेंट क्यूटा और स्पॉट राउंड। अगर आपके पास वक्त हो तो इस वीडियो को भी ज़रूर देखें, बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए ये। और अब जो बच्चे बेटरमेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उन्हें मैं यही सजेस्ट करूँगा कि भाई आप प्रेफरेंस ठीक से डालें।
जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो उस कॉलेज को आप टॉप पर डालें, और जिस कॉलेज में एक भी सीट वैकेंट नहीं है तो वहाँ मुश्किल हो जाता है आपका सिलेक्शन होना। तो आपके कट ऑफ से, आपके मार्क्स से अगर कोई कॉलेज का कट ऑफ मैच होता है तभी आप उस कॉलेज को टॉप पे रखें, अदरवाइज़ भाई यहाँ पर आपका नुकसान हो जाता है। अब फॉर एग्जांपल भाई आपको सिक्सटी परसेंटाइल है और आप उसमें भी आप सी ओ पी को टॉप टॉप पे रख रहे हो, तो ये तो इम्पॉसिबल है भाई कि ये जैकपॉट नहीं है, ये कैप राउंड थ्री है। तो भाई अगर किसी कॉलेज में अगर वैकेंट सीट नहीं है और अगर आपका कट ऑफ उस कॉलेज से नहीं मिलता है तो उस कॉलेज को टॉप पे रखना वेस्ट ऑफ टाइम होगा। अगर आप अपने मार्क्स से रिलेटेड अगर आप प्रेफरेंस डालोगे तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। ये कैप राउंड का एल्गोरिथम है। आप अपने परसेंटाइल के हिसाब से प्रेफरेंस डालोगे तो आपका सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और अब हम बात करते हैं उन बच्चों की जिन्हें कैप राउंड वन और कैप राउंड टू में एक भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। तो उन्हें मैं बताना चाहूँगा कि भाई इस बार आप किसी प्राइवेट कॉलेज की बजाय किसी साइबर कैफ़े से आप फॉर्म भरिए और वहाँ पर आपको तीन सौ के तीन सौ ऑप्शन वहाँ पर आपको फिल कर देनी है। जी हाँ दोस्तों, कि आप कैप राउंड थ्री में तीन सौ से ज़्यादा कॉलेज लिस्ट कॉलेज ऑप्शंस में आप डाल सकते हो। तो आपको तीन सौ कॉलेज डालने विथ इंस्टीट्यूट कोड, तो उनमें से कोई ना कोई कॉलेज आपको मिल ही जाएगा। और रहा सवाल ब्रांच का कि फॉर एग्जांपल आप सी एस में चाहते थे एडमिशन के लिए लेकिन आपको मैकेनिकल मिल गया या फिर I T मिल गया, तो आप सेकंड ईयर में ब्रांच चेंज कर सकते हो। तो इस बात का आपको टेंशन नहीं लेना है। अगर आप चाहते हो कि अब मुझे इसी साल एडमिशन लेना है, मुझे ड्रॉप आउट नहीं लेना, मुझे मैनेज कोटा से नहीं जाना, तो आप ये तरीका ट्राई कर सकते हो। तो इसी के साथ हम इस वीडियो का एंड करते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। आपके कैप राउंड से लेके तो आपके एडमिशन तक इस चैनल पे कंटिन्यू वीडियो अपलोड होती रहेगी और इसी तरह की जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you.